Hello Dosto, इस वीडियो में हम जो है Studiomaster का मिक्सर का रिव्यू करने वाले हैं। तो मिक्सर के स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करेंगे, मिक्सर का रिव्यू करेंगे और मिक्सर की सारी डिटेल्स जो है मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा और ये मिक्सर लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, इसके अलावा मिक्सर की प्राइस क्या रहेगी, सब कुछ आपको इस वीडियो में पता चलने वाला है। तो भैया वीडियो को जो है बिना स्किप किए एकदम जो है एंड तक देखते रहिए। तो दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त दिलीप परमार, आप देख रहे हैं dj shakti. चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ये है Studiomaster का एक्वा 10 मिक्सर। जैसे ही हम यहाँ पर जूम करेंगे तो सबसे पहले हमें जो है माइक्रोफोन इनपुट के एक्सेलर वाले सॉकेट देखने को मिल जाते हैं। तो हम यहाँ पर टोटल आठ माइक्रोफोन इनपुट कर सकते हैं। उसके ठीक नीचे हमें जो है लाइन इनपुट के सॉकेट दिए गए हैं जो जैक वाले हैं। तो लाइन इनपुट में मोबाइल हो गया, लैपटॉप हो गया या फिर इलेक्ट्रिकल कोई भी इंस्ट्रूमेंट है जैसे कीबोर्ड हो गया या फिर बेंजो हो गया, तो अगर वो जैक से लगाना चाहे तो लाइन इनपुट में लगा सकते हैं। उसके नीचे हमें सभी चैनल्स में स्विच देखने को मिल जाती है। तो ये जो स्विच है वो पेड की स्विच है और ये क्या काम करती है, तो मान लीजिए हमने किसी भी चैनल में माइक्रोफोन लगाया है या फिर लाइन इनपुट में हमने जो है मोबाइल लगाया, लैपटॉप लगाया या फिर कोई भी इंस्ट्रूमेंट लगाया है, तो अगर वो पर्टिकुलर एक चैनल जो है ओवर जा रही है, ठीक है, मतलब क्लिपिंग हो रहा है, तो हमें क्या करना है, उस समय इस स्विच का उपयोग करना है। ये स्विच हम जैसे ही प्रेस करेंगे तो उस पर्टिकुलर एक चैनल का जो है माइनस ट्वेंटी डीबी जो है वो कट हो जाएगा, ठीक है, तो वो जो है क्लिपिंग तक नहीं जाएगी। अगर जो है क्लिपिंग हो रहा है तो ही इस स्विच का उपयोग करें, बाकी इस स्विच को ऑफ ही रखिए। बाकी सभी चैनल्स में हमें गेन के वॉल्यूम देखने को मिल जाते हैं। उसके नीचे इक्यू सेक्शन दिया गया है तीन बैंड का। तो सबसे पहले आता है एच एफ का वॉल्यूम यानी कि हाई फ्रीक्वेंसी। तो ये जो वॉल्यूम है इससे हम 12 किलो हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी को कट या बूस्ट कर सकते हैं। उसके नीचे एम एफ यानी कि मिड फ्रीक्वेंसी, तो इस वॉल्यूम से हम जो है 2.5 किलो हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी को कट या बूस्ट कर सकते हैं। उसके नीचे है एल एफ यानी कि लो फ्रीक्वेंसी बेस का वॉल्यूम, तो इससे हम जो है 60 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी को कट या बूस्ट कर सकते हैं। उसके नीचे सभी चैनल में ई एफ एक्स का वॉल्यूम दिया गया है। तो अभी ये जो वॉल्यूम है वो दो तरह से काम करता है, मतलब ये जो मिक्सर है उसमें इनबिल्ट इको भी आता है, तो इनबिल्ट इको का उपयोग करना है तो ई एफ एक्स जो ई एफ एक्स का ये जो वॉल्यूम है उससे आप जो है कर सकते हैं। अगर आपको इनबिल्ट इको का इस्तेमाल नहीं करना, अगर आपको बाहर से कोई इको लगाना है तो यहाँ पर ई एफ एक्स का एक आउटपुट भी देखने को मिल जाएगा, वहां से आप जो है बाहर से कोई भी इको कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है, जैसे डी डी थ्री हो गया है, तो ये वॉल्यूम जो है उसमें भी काम करेगा। उसके नीचे जो है एक ऑक्स देखने को मिल जाता है, ठीक है, इस मिक्सर में। तो यहाँ पर जो है सभी चैनल में ऑक्स के वॉल्यूम देखने को मिल जाते हैं और यहाँ पर Pre और पोस्ट की स्विच दी गई है। तो ऑक्स को Pre में यूज करना है या पोस्ट में यूज करना है, तो ऑक्स में ये Pre और पोस्ट क्या होता है अगर आपको नहीं पता, मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाकर के आप देख सकते हो। तो ये जो Pre और पोस्ट की स्विच है इसे आप प्रेस करोगे तो Pre में होगा और उठा कर रखोगे तो पोस्ट हो जाएगा। उसके ठीक नीचे हमें जो है सभी चैनल में पेन के वॉल्यूम देखने को मिल जाता है, यानी कि बैलेंस के वॉल्यूम। तो लेफ्ट साइड रखोगे तो ये जो माइक्रोफोन है उसका आवाज जो है लेफ्ट आउट में ही जाएगा, और राइट के साइड रखोगे तो इस माइक्रोफोन का आवाज जो है वो राइट में ही जाएगा। अगर इसे हम बीच में रखते हैं तो लेफ्ट और राइट दोनों आउटपुट में आवाज जाएगी। उसके नीचे जो है म्यूट की स्विच दी गई है सभी चैनल में, तो ये जो है यार काफ़ी अच्छी बात हो जाती है। मान लीजिए हमारा कोई प्रोग्राम चल रहा है और वहाँ पर एक दो माइक्रोफोन ऐसे ही पड़े हैं, ठीक है, मतलब उसका इस्तेमाल नहीं हो रहा, तो उसको हम यहाँ से म्यूट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से ही जो है हम बंद कर सकते हैं। और उसकी एलईडी भी साइड में दी गई है, ठीक है, तो ये भी जो एक अच्छी बात हो जाती है। उसके नीचे जो है सिग्नल की एलईडी दी गई है सभी चैनल में, तो हमने जो है माइक्रोफोन लगाया या फिर लाइन इनपुट में जो है लैपटॉप वगैरह या फिर कोई भी इंस्ट्रूमेंट को कनेक्ट किया तो ये जो है सिग्नल की एलईडी जलेगी। उसके नीचे जो है येलो कलर की एलईडी दी गई है, तो ये जो है पीएफएल की एलईडी है। यहाँ पर आप देख सकते हो सभी चैनल में हमें जो है रेड कलर की स्विच देखने को मिल जाती है, तो ये जो है पीएफएल की स्विच है। तो भैया पीएफएल कैसे काम करता है, तो पीएफएल जो है वो मान लीजिए हमारा एक प्रोग्राम चल रहा है, उसमें सात से आठ माइक्रोफोन हमने लगाए हैं। अभी हमारे सेटअप में जो है वो सभी माइक्रोफोन का आवाज जा रहा होगा, लेकिन हमें तो भैया सिर्फ एक ही माइक्रोफोन सुनना है, तो जो हेडफोन होता है वो हमें लगाना पड़ेगा, ठीक है। फिर ये पीएफएल की स्विच जिस भी चैनल में हम प्रेस करेंगे उस एक ही माइक्रोफोन का आवाज हमें हमारे हेडफोन में सुनाई देगा और उसी एक ही चैनल की एलईडी जो है मिक्सर में शो करेगी। तो उस एक ही माइक्रोफोन का सेटिंग हम अच्छी तरह से हेडफोन में से सुनकर कर सकते हैं। अगर आपको पीएफएल और एएफएल के बारे में एकदम डिटेल में जानना है, मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, उसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से जाकर के आप देख लेना। उसके नीचे जी वन जी टू भैया Group Output भी इस मिक्सर में हमें देखने को मिल जाता है। तो ये ग्रुप कैसे काम करता है, तो मान लीजिए यार एक ड्रम वाला है, ठीक है, उसमें हमने चार या पांच माइक्रोफोन दिए हैं, तो अभी वो पांच माइक्रोफोन का हमें ग्रुप बनाना है। तो हम क्या करेंगे, एक से पांच यानी कि एक से पांच चैनल में हमने पांच माइक्रोफोन लगाए, तो पांचों चैनल के जो ये जी वन जी टू की स्विच है वो पांचों चैनल में यानी कि पांचों माइक्रोफोन में हमें ये स्विच को ऑन कर देना है, तो उस पांच माइक्रोफोन का एक ग्रुप बन जाएगा। और यहाँ पर आगे जो है ग्रुप का फेडर भी है, फिर ये पांच माइक्रोफोन आप उस एक ही फेडर से जो है वॉल्यूम कंट्रोल कर सकते हैं।
और इसके अलावा Group Output भी दिया होता है, ठीक है। तो ग्रुप के आउटपुट से आप आउटपुट निकालकर एक एम्पलीफायर में दीजिए, एम्पलीफायर में से मॉनिटर लगाइए और वो मॉनिटर ड्रम वाले को दे दीजिए। तो ये पांच माइक्रोफोन का आवाज ही उस मॉनिटर में जाएगा और सेपरेट मॉनिटर की तरह आप इसे ड्रम वाले को दे सकते हो। तो है ना ये ग्रुप कमाल की चीज। अगर आपको Group Output के बारे में, ग्रुप के बारे में एकदम डिटेल में जानना है, वीडियो जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है, मतलब लिंक मिल जाएगी, वहां से जाकर के आप देख सकते हो। उसके नीचे एल आर यानी कि लेफ्ट राइट की स्विच दी गई है भैया। तो ये स्विच क्या काम करती है, मान लीजिए ये एक माइक्रोफोन है, उसका आवाज हमें लेफ्ट या राइट, ठीक है, मतलब मेन जो लेफ्ट राइट आउटपुट होता है उसमें आवाज जाने देना है, तो ये स्विच जो है हमें प्रेस करनी पड़ेगी, ठीक है। तो जितने भी माइक्रोफोन का आवाज आपको मेन आउटपुट में जाने देना है लेफ्ट राइट में, उसमें जो है ये स्विच आपको प्रेस करनी पड़ेगी लेफ्ट राइट वाले। बाकी यार यहाँ पर हमें फेडर्स देखने को मिल जाते हैं। चलिए चलते हैं अभी यहाँ पर देखें तो नौ और दस में हमें स्टीरियो चैनल देखने को मिल जाती है। दो स्टीरियो चैनल है यहाँ पर देख सकते हैं, लेफ्ट और राइट। तो अगर आपको इसे मोनो में इस्तेमाल करना है तो सिर्फ आप जो है यहाँ पर लेफ्ट में लगाइए तो ये जो है मोनो की तरह काम करेगी। अगर आपको इसे स्टीरियो चैनल में इस्तेमाल करना है तो लेफ्ट और राइट में लगाइए, ये जो है स्टीरियो की चैनल काम करेगी, ठीक है। तो इसमें हमें जो है पेड की स्विच देखने को नहीं मिलती। बाकी यहाँ पर टू ट्रैक का जो दिया गया है, ठीक है, तो इसमें जो है लेफ्ट और राइट इनपुट भी है और आउटपुट भी है। तो ये जो लेफ्ट और राइट इनपुट है उसमें सीडी प्लेयर हो गया, आईपॉड हो गया, या फिर जो है एमपी थ्री प्लेयर हो गया, ठीक है, तो उससे हम यहाँ पर लगा सकते हैं। बाकी ये जो आउटपुट वाला सेक्शन है वहां से हम रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, तो यहाँ से रिकॉर्डिंग का आउटपुट निकाल सकते हैं। उसके ठीक बाजू में Group Output देखने को मिल जाता है। तो जैसे ही हमने थोड़ी देर पहले बात की कि ड्रम के पांच माइक्रोफोन है, उसका हमने एक ग्रुप बना लिया, तो यहां से भैया आप आउटपुट निकाल कर उसे सेपरेट मोनिटर भी दे सकते हैं, ठीक है। तो पांच माइक्रोफोन जो है उसके मोनिटर में बजेंगे और सेपरेट जो है वो अपना ड्रम सिर्फ उसके मोनिटर में सुन सकता है। तो ये जो है यार कमाल की बात हो जाती है। उसके ठीक बाजू में जो है मेन आउटपुट दिया गया है, लेफ्ट और राइट एक्सएलआर वाले में दिया गया है, ठीक है। और यहाँ पर हम नजर डालें तो Aux रिटर्न भी हमें जो है स्टीरियो में देखने को मिल जाता है, लेफ्ट और राइट। तो अगर जो है सिर्फ मोनो में इस्तेमाल करना है Aux रिटर्न को तो सिर्फ आप जो है लेफ्ट में ही लगाइए। तो और उसके ठीक बाजू में हमें ई एफ एक्स सेंड और Aux सेंड का आउटपुट देखने को मिल जाता है। तो जैसे कि मैंने बताया था ई एफ एक्स का जो वॉल्यूम है वो दो तरह से काम करेगा, एक तो इसमें इनबिल्ट इको है, उसके लिए भी काम करेगा। बाकी अगर आपको बाहर से कोई इको लगाना है तो ई एफ एक्स के आउटपुट से आप आउटपुट निकालिए और डी डी थ्री में लगाइए, ठीक है, या फिर किसी भी इको में लगाइए और फिर जो है रिटर्न यहाँ पर कर दीजिए, ठीक है। तो ये जो है ई एफ एक्स का वॉल्यूम जो है वो बाहर वाला इको के लिए भी काम करेगा। और यहाँ पर ऑक्स आउटपुट है तो इसमें आप सेपरेट मोनिटर लगा सकते हैं। तो अगर आपको नहीं पता कि सेपरेट मोनिटर कैसे लगाया जाता है ऑक्स से, तो उसका भी मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से जाकर के आप देख सकते हो। और उसके ठीक बाजू में एफ एस म्यूट यानी कि फुट स्विच, ठीक है। तो ये जो है एक ऐसी स्विच आती है जिसे हम यहाँ पर लगा सकते हैं और उस स्विच से हम जो है इसमें जो इनबिल्ट इको दिया है, ठीक है, उसको ऑन या ऑफ कर सकते हैं। उसके ठीक बाजू में मॉनिटर इनपुट है, ठीक है, मॉनिटर आउटपुट है, सॉरी मॉनिटर आउटपुट दिए गए हैं लेफ्ट और राइट के लिए। तो ये जो है क्या है, मान लीजिए हमारे पास हेडफोन नहीं है तो हमें जो है हमारे लिए सेपरेटली मॉनिटर चाहिए जो हम सुन सके, ठीक है, हमारे बाजू में रहे मॉनिटर। तो यहाँ से आप जो है मॉनिटर का आउटपुट ले सकते हो। और फिर जिस भी माइक्रोफोन की चैनल में आप पी एफ एल प्रेस करोगे उस एक ही माइक्रोफोन का आवाज हमें जो है ये मॉनिटर में सुनाई देगा, ठीक है। तो हम जो है उसका अच्छी तरह से सेटिंग कर सकते हैं। तो उसके बाजू में जो है हेडफोन्स का आउटपुट दिया गया है, तो यहाँ से आप अपने हेडफोन्स को लगा सकते हो। उसके अलावा इस मिक्सर में सेवन बैंड का स्टीरियोग्राफिक इक्वलाइजर भी देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर सबसे पहले देखें तो तिरसठ, ठीक है, 63 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी को ये वॉल्यूम कट या बूस्ट कर, करता है। उसके ठीक बाजू में 160 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी को कट या बूस्ट करेगा। उसके बाजू में 400 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी को कट या बूस्ट करेगा। उसके बाजू में 1 किलो हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी को ये कट या बूस्ट करेगा। उसके बाजू में 2.5 किलो हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी को कट या बूस्ट करेगा। उसके बाजू में 6.3 किलो हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी को कट या बूस्ट करेगा। और उसके बाजू में 16 किलो हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी को कट या बूस्ट ये वॉल्यूम करेगा। तो भैया ये इक्वलाइजर जो है वो काफी काम में आता है, मतलब कई बार यार विसल वगैरह का प्रॉब्लम रहता है, तो अगर हमें पता चले कि वो विसल कहां से आ रही है, मतलब एच एफ से आ रही है, मिड से आ रही है, बेस की आ रही है, तो अगर मिड की एच एफ आ रही है तो पर्टिकुलर उस फ्रीक्वेंसी का वॉल्यूम अगर हम ये इक्यू से डाउन करें तो विसल का समस्या जो है वो काफी हद तक जो है कम हो जाता है, ठीक है। अगर बेस से आ रही है तो वहां से हम जो है ये बेस वाली फ्रीक्वेंसी होती है जो तिरसठ हर्ट्ज हो गया, 160 हर्ट्ज हो गया, तो उसका जो है वॉल्यूम हम डाउन करें तो वो जो है सिटी की समस्या जो है काफी हद तक कम हो जाती है। तो इक्वलाइजर भी यार काफी कमाल की चीज है और क्वालिटी भी जो है इससे काफी अच्छी मिल जाती है। उसके ठीक बाजू में अगर हम देखें तो Studiomaster प्रोफेशनल का लोगो दिया गया है, उसके नीचे मॉडल नंबर मेंशन किया है एक्वा 10। उसके नीचे हमें जो है 48 वोल्ट का फैंटम पावर भी देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो उसके लिए यहाँ पर स्विच दी गई है, यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हैं और उसके लिए यहाँ पर एलईडी भी दी गई है। यहाँ पर हम देखें तो यहाँ पर अभी इको वाला सेक्शन आ जाता है, तो इसमें टोटल 16 इफेक्ट्स दी गई है, ठीक है। तो ये जो है 24 बिट EFX processor इसमें है और यहाँ पर उसका लेवल भी दिया गया है और छोटी सी डिस्प्ले भी दी गई है। यहाँ पर प्रोग्राम का एक बड़ा वाला जो है नॉब दिया गया है, यहाँ से आप जो अलग अलग इफेक्ट को सिलेक्ट कर सकते हो। उसके नीचे टेप टेम्पो भी दिया है, ठीक है, मतलब आप जो है टेप करके भी जो है इको का सेटिंग अच्छी तरह से कर सकते हो। उसके नीचे यहाँ पर हम देखें तो EFX send का मेन वॉल्यूम दिया गया है, तो सभी चैनल में आप देख सकते हो EFX के वॉल्यूम है। तो यहाँ पर ये जो है EFX send का मेन वॉल्यूम है, तो ये वॉल्यूम अगर आप खोलोगे तभी ये जो है चैनल्स के सारे EFX के वॉल्यूम काम करेंगे, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पर ध्यान देना है। उसके नीचे AFL की स्विच है, उसके बाजू में जो है AFL की LED है। तो मैंने जैसे कि बताया कि PFL और AFL क्या है, एकदम डिटेल में जानना है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से जाकर के आप वीडियो देख लेना। उसके ठीक बाजू में ओक सेंड का वॉल्यूम है, तो ये भी जो है ओक सेंड का मेन यानी कि मास्टर वॉल्यूम है। तो यहाँ से जो है ओक सेंड का वॉल्यूम खोलोगे तभी ये सारे चैनल में जो है ओक्स के वॉल्यूम काम करेंगे। उसमें भी AFL की स्विच दी गई है और LED दी गई है। उसके ठीक बाजू में नजर डालें तो टू ट्रैक और CD का वॉल्यूम दिया है, ठीक है। तो ऊपर की साइड हमने जो टू ट्रैक वाला ये इनपुट देखा था उसका ये वॉल्यूम यहाँ पर हो जाता है। तो अभी मान लीजिए इसका आवाज हमें टू मेन यानी कि मेन आउटपुट में जाने देना है, तो इस स्विच को हमें प्रेस कर देना है। उसके बाजू में फोन्स लेवल दिया गया है, तो हमने जो भी यार हेडफोन लगाए उसका वॉल्यूम जो है अप डाउन हम यहाँ से कर सकते हैं फोन्स लेवल से। और यहाँ पर पावर की एलईडी देखने को मिल जाती है। उसके ठीक बाजू में PFL और AFL की एलईडी दी गई है। तो आपने किसी भी चैनल्स में PFL की स्विच दबाई या फिर AFL की स्विच दबाई तो यहाँ पर ये मेन एलईडी जलने लगेगी, ताकि आपको जो है पता चले कि किस चैनल का PFL on है, किस चैनल का PFL of है। तो यहाँ से जो है इंडिकेट कर देगा। तो उसके बाजू में हमें जो है यहाँ पर एलईडीज देखने को मिल जाती है, ठीक है, यानी कि मीटर। तो यहाँ पर जो है सारे माइक्रोफोन्स की एलईडी शो होगी। तो जैसे कि मैंने बताया था कि जिस भी माइक्रोफोन में आप जो है PFL की स्विच को प्रेस करोगे तो वो वहीं एक ही माइक्रोफोन की एलईडी भी आप यहाँ पर देख सकते हो और अपने हेडफोन में सुन सकते हो। उसके नीचे हम देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हो EFX mix और ऑक्स रिटर्न का फेडर दिया गया है। तो ये जो EFX mix है ये जो है इको का फेडर है, यहाँ से आपको उठाना पड़ेगा तभी जो है इको आएगा। फिर आप जो है ऊपर से इको का सारा सेटिंग कर सकते हैं इफेक्ट सिलेक्ट करके, ठीक है। और यहाँ पर जो है AFL दिया गया है, यहाँ पर सभी माइक्रोफोन वाली चैनल में PFL है और यहाँ पर जो है AFL दिया गया है। AFL यानी आफ्टर फेडर लिसन, ठीक है, फेडर को उठाना है, उसके बाद ये स्विच प्रेस करनी है, उसके बाद आप जो है हेडफोन में सुन सकते हो। तो जैसे कि मैंने बताया PFL और AFL पर ऑलरेडी वीडियो है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाइए और वहां से आप जो है देख लीजिए। तो यहाँ पर जो है ई एफ एक्स मिक्स, तो यहाँ पर जी वन जी टू की स्विच है और लेफ्ट राइट की है। तो इको अगर आपको ग्रुप में भेजना है तो यहाँ पर ग्रुप की स्विच को प्रेस करना होगा। इको अगर आपको मेन आउटपुट में भी भेजना है तो यहाँ पर लेफ्ट राइट की स्विच को भी प्रेस करना पड़ेगा। और यहाँ पर ऑक्स रिटर्न, तो मान लीजिए ऑक्स आउट जो है या फिर ई एफ एक्स आउट जो है, वहां से आपने कोई भी इको लगाया, ठीक है, बाहर से, या फिर इक्विलाइजर लगाया और उसको जो है रिटर्न वाले सेक्शन में रिटर्न किया, तो यहाँ पर जो है उसका फेडर है ऑक्स रिटर्न का, ठीक है, तो ये फेडर को उठाना है, ठीक है, तभी जो है वो काम करेगा। तो यहाँ पर भी जो है जी वन जी टू और लेफ्ट राइट, तो ऑक्स रिटर्न में आपने जो भी लगाया, ठीक है, अगर उसको ग्रुप में भेजना है तो ग्रुप की स्विच प्रेस करिए, अगर आपको मेन आउटपुट में भेजना है तो लेफ्ट और राइट की स्विच प्रेस करिए। उसके बाजू में ग्रुप वन और ग्रुप टू के फेडर देखने को मिल जाते हैं। तो हमने जैसे कि पहले बताया कि मान लीजिए आपने पांच माइक्रोफोन का एक ग्रुप बनाया, ठीक है, तो यहां से जो है एक ही वॉल्यूम से वो पांच माइक्रोफोन का कंट्रोल आप कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर ग्रुप वन और ग्रुप टू दोनों के फेडर्स देखने को मिल जाते हैं। इसमें भी ए एफ एल की स्विचेस दी गई है, उसके नीचे लेफ्ट और राइट की स्विच दी गई है। तो ये क्या काम करती है, मान लीजिए जो ग्रुप वन है, ठीक है, इसमें लेफ्ट की स्विच को प्रेस किया तो ये जो मेन आउटपुट जो है उसमें जो लेफ्ट है ये ग्रुप का आवाज सिर्फ लेफ्ट में ही जाएगा, ठीक है। इसी तरह से राइट किया तो लेफ्ट और राइट दोनों में जाएगा। इसी तरह ग्रुप टू में है, लेफ्ट की स्विच प्रेस की तो मेन आउटपुट में जो है जो ग्रुप का आउट है वो मेन में लेफ्ट में ही जाएगा। और ये जो ग्रुप की राइट स्विच प्रेस की तो लेफ्ट और राइट दोनों आउटपुट जो है मेन आउटपुट में जाएगा। तो इस तरह से यह काम करता है। बाकी यहाँ पर जो है ग्रुप के लिए भी म्यूट की स्विच दी गई है और यहाँ पर मेन मास्टर के वॉल्यूम है उसके लिए भी म्यूट की स्विच दी गई है। तो ये जो है काफी अच्छी बात हो जाती है। ये स्विच जैसे ही प्रेस की मतलब पूरा मिक्सर जो है वो म्यूट हो जाएगा, मतलब सारे माइक्रोफोन जो है म्यूट हो जाएगा, ठीक है। तो ओवरऑल मिक्सर का लुक आप डिस्प्ले पर देख सकते हो, काफी डिजाइन बढ़िया दी गई है और साइड लुक भी आप यहाँ पर देख सकते हो। थोड़े बहुत स्पेसिफिकेशन की बात करें तो फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स जो है वो 20 हर्ट्ज से लेकर 20 किलो हर्ट्ज है। टोटल हार्मोनिक डिस्टोर्शन जो है वो 0.006% है। सिग्नल टू नॉइस रेशियो जो है 85 डीबी है। और वेट की बात करें तो 5 किलो 500 ग्राम का मिक्सर हो जाता है। तो दोस्तों अभी बात करते हैं ये मिक्सर लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो मैं आपसे यही कहूंगा कि अगर आप जो है ज़्यादातर छोटे मोटे प्रोग्राम्स करते हो, जैसे भजन हो गया, कीर्तन हो गया, या फिर किसी भी प्रकार के छोटे मोटे प्रोग्राम्स हो गए जिसमें आप रेगुलरली 6 या 8 माइक्रोफोन तक लगाते हो। हालांकि इस मिक्सर में हम 10 माइक्रोफोन लगा सकते हैं, लेकिन रेगुलर आप जो है छोटे मोटे प्रोग्राम्स में 6 या 8 माइक्रोफोन लगाते हो तो ये मिक्सर आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन है।
आप इस मिक्सर को परचेस कर सकते हो। और इसके अलावा अगर आप जो है नया साउंड का बिजनेस स्टार्ट करने की सोच रहे हो तो भी ये मिक्सर आपके लिए बढ़िया रहेगा, क्योंकि स्टार्टिंग में छोटे मोटे प्रोग्राम्स करोगे तो ये मिक्सर उसमें बढ़िया चलने वाला है। ओवरऑल ये मिक्सर मुझे पर्सनली काफ़ी अच्छा लगा है, क्योंकि इस मिक्सर में जो है फीचर्स भी काफ़ी दिए गए हैं, जैसे ग्राफिक इक्वलाइजर हो गया, ऑक्स आउटपुट हो गया, ग्रुप आउटपुट हो गया, रिकॉर्डिंग के आउटपुट हो गए, पेड की स्विच हो गई, इनबिल्ट इको हो गया, ठीक है, फिर म्यूट की स्विचेस दी गई है। तो फीचर्स भी काफी अच्छे हैं इस मिक्सर में। तो ये मिक्सर के प्राइस की बात करें तो देखिए प्राइस में अभी ऐसा है कि ये सारी प्राइस जो है ऑनलाइन की प्राइस होती है, ठीक है, तो फिर सभी मार्केट में प्राइस में ऊपर नीचे होता रहता है। तो मैं आपको एक अप्रोक्स प्राइस बताऊं तो 18 से लेकर 20 हजार तक ये मिक्सर जो है मार्केट में देखने को मिल जाएगा। और इसके अलावा दोस्तों इस वीडियो को भी ज्यादा से ज्यादा लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए और हमारी dj shakti चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन को ऑल पर सेट कर दीजिए, ताकि ऐसा ही नया नया वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों मिलते हैं जल्द ही एक नए वीडियो के साथ।